नमस्कार मैं किंजल ओल्ट नूस से सोशल मीडिया पर एक दिवार पर बनी साइकल सवार की नकाशी की तस्वीर इस दावे से साजा की जा रही है कि यह तमिल लाडों के करीब 2000 साल पुराने और प्राचीन शिव मंदिल पंच बरना स्वामी की तस्वीर है साथ में कुछ और तस्वीरे भी शेर की जा रही है दावे के अनुसार तस्वीरों में एक अंतरिक श्यात्री, साइकल सवार और एक रिमोट की नकाशी को देखा जा सकता है फेस्बूक यूजर्स इसे साजा करते हुए यह परिकल्पना कर रहे हैं कि यह नकाशी करीब 2000 साल पुरानी है हाला कि आधुनिक विग्णान का मानना है कि साइकल की खोच कुछ 200 साल पहले हुई थी तो आईए देखते हैं कि इसके सच्चाई क्या है पहली तस्वीर इंडोनेशिया के प्रांत बाली में स्थित एक मंदिर में बनाई गई नकाशी की है नकाशी में डच कलाकार डबल्यू ओजे न्यू कूप को दर्शाया गया है साजा की जा रही अन्य तस्वीरों के समू की पहली तस्वीर तो पंच वरणा मंदिर की ही है लेकिन मंदिर के इतिहास का अभ्यास करने वाले डॉक्टर कलाई कोवन की माने तो मंदिर बेशक 2000 साल पुराना है परन्तु नकाशी पुरानी नहीं है उनका कहना है कि मंदिर में 1920 में नवीनी करन का काम शुरू हुआ था और यह कलाकृती भी उससे दौरान बनाई गई होंगी समू में जो आखरी तस्वीर है जिसमें अंत्रिक्ष यात्री की नकाशी है वो स्पेन के सालामंका में स्थित गिरजागर की है मूर्थिकार मिगेल रोमेरो ने 1992 में गिरजागर के नवीनी करन के वक्त उस सदी की एक निशानी छोडने हेतू या नकाशी बनाई थी समू के बीच वाली तस्वीर स्पेन के केलाहोर गिरजागर की है यहाँ पर भी वही कहानी है चर्च में 90 के दशक में हुए नवीनी करन के वक्त एक कलाकार ने साला मंका में गिरजागर की तरह अपनी निशानी छोडने के लिए या मुबाइल फोन की नकाशी बनाई थी तो जैसा कि हमने देखा सोशल मीडिया का दावा गलत साबित होता है शेर की जा रही चार तस्वीरों में से तीन तस्वीरे तो भारत की है भी नहीं ऐसे किसी भी जानकारी को सोशल मीडिया पर स्याजा करने से पहले गहन विचार करे और किसी भी ब्रामक खबर, तस्वीर या वीडियों की सत्यता जानने के लिए All News एप से जुड़े रहे धन्यवाद